Hello guys, welcome back on YouTube channel star का स्टडी पॉइंट। दोस्तों इस वीडियो में लेकर आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्व वालों के लिए हिंदी सौ मार्क्स लैंग्वेज पेपर का दोस्तों question bank previous years paper last eleven years का 2009 से लेकर 2020 तक के जितने भी अभी तक गद्य भाग से क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों सारे क्वेश्चन हम लोग करने वाले इस वीडियो में। 200 से अधिक ऑब्जेक्टिव मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों, हिंदी का और हिंदी व्याकरण का भी और इंग्लिश का भी और फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का भी, ठीक है। तो बने रहिएगा दोस्तों, अगर आप भी क्लास ट्वेल्व के छात्र और आगामी बोर्ड परीक्षा में शामिल होना चाह रहे हैं तो ये चैनल आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा दोस्तों, और इसी तरह के काफ़ी सारे वीडियोज लेकर आने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके, ताकि जैसे ही नया वीडियो करूँगा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर करना दोस्तों। ये सेट वन है तो इसमें हम लोग पचास से साठ क्वेश्चन करने वाले हैं। इसके आगे के वीडियोज में आप लोगों को और क्वेश्चन बताऊंगा दोस्तों, मतलब टोटल चार सेट आने वाले हैं लास्ट अलेवन ईयर्स का। आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों, यहाँ पे पहले मॉडल सेट मैंने आप लोगों को बताए हैं, पाँच से छः सात मॉडल सेट अपलोड कर दिए हैं। उसके बाद काफ़ी कम समय बचा था दोस्तों, तो इसलिए मैंने यहाँ पे प्रीवियस ईयर्स पेपर को स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। और जब एग्जाम का होगा दोस्तों एक दिन पहले मैं आप लोगों को टोटल तीन सौ ऑब्जेक्टिव दूंगा दोस्तों, वो भी एक ही वीडियो में, तो वो आप लोग देखना मत भूलिएगा, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आप सभी के एग्जाम से पहले पहले, ठीक है। और सब्जेक्टिव भी देने का कोशिश करूंगा दोस्तों। और भी क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करना चाह रहे हैं तो इस चैनल के इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं, star का स्टडी पॉइंट डॉट कॉम जाके गूगल पे सर्च कीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे काफ़ी सारे आप लोगों को ऑब्जेक्टिव और साथ में सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, तो जाके आप लोग प्रैक्टिस सेट कर सकते हो। चलिए यहाँ पे सेट वन देखते हैं दोस्तों। ये ये सभी गद्य खंड पद सॉरी गद्य भाग के जितने भी चैप्टर है दोस्तों उनसे क्वेश्चन लिए गए हैं और प्रीवियस ईयर्स में सभी क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। एक भी क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पे फालतू नहीं है, जो क्वेश्चन पूछा गया था वही मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, और इसका पीडीएफ लेने के लिए टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन हो जाएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम पे मैं आप लोगों को अपलोड कर दूंगा, ठीक है। और मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो दोस्तों, Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पे आप लोग मुझे फॉलो करके कुछ पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं कि परगीत, और आप लोग बताइएगा कितना क्वेश्चन जानते थे पहले से। पहला है कि परगीत और समाज के लेखक है, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। देखिए नामवर सिंह के द्वारा लिखा हुआ है परगीत और समाज, याद रखिएगा एक का ए। मैंने आप लोगों को काफ़ी सारे वीडियो में बताया भी है दोस्तों, अगर आप लोग लेखक और चैप्टर नाम याद रख लीजिएगा तो 10 से 15 नंबर आप लोगों को आसानी से मिल जाएंगे, क्योंकि इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं टैप, ठीक है। जैसे जितने भी चैप्टर है आप लोगों को गद्य और पदखंड में सभी का आप लोग याद रख लीजिए चैप्टर और जो लेखक है उनका, ठीक है। आप जन्म मृत्यु याद न रखिए, अगर सिर्फ नाम रख लीजिएगा कि इसका लेखक कौन है तो आप लोग को 10 से 15 नंबर आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है। हर साल ये पूछा जाता है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कि जन जन का चेहरा एक के रचयिता है। तो जन जन का चेहरा जो चैप्टर है दोस्तों एक, उसके रचयिता है मुक्तिबोध। क्या है दोस्तों? मुक्तिबोध, याद रखिएगा दो का सी। चलिए तीन नंबर देखते हैं कि शिक्षा के लेखक है। तो शिक्षा जो चैप्टर है दोस्तों गद्य खंड में, उनके लेखक है जे कृष्णमूर्ति, ठीक है, जे नए कृष्णमूर्ति, याद रखिएगा यहाँ पे तीन का डी। चलिए चार नंबर देखते हैं कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी का शीर्षक है।
अब देखिए चंद्रधर शर्मा गुलेरी जो आप लोग के लेखक है दोस्तों बुक में, वो कौन से कहानी लिखे हैं यहाँ पे और उस कहानी का शीर्षक का नाम क्या है? रोज, सिपाही की माँ, उसने कहा था या फिर शिक्षा। तो ये लिखे थे दोस्तों उसने कहा था। क्या लिखा था? उसने कहा था कहानी है चंद्रधर शर्मा गुलेरी के द्वारा लिखा हुआ। चलिए पाँच नंबर देखते हैं कि सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता का नाम बताइए। तो ये पुत्र वियोग जो है दोस्तों ये सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा ही लिखा गया आप लोगों के बुक में। तो याद रखिएगा पाँच का बी यहाँ पे हो जाएगा पुत्र वियोग। चलिए यहाँ पे छः नंबर देखते हैं कि अर्धनारीश्वर शीर्षक के निबंध का निबंधकार का नाम बताएं। अर्धनारीश्वर जो चैप्टर है दोस्तों ये लिखे गए हैं रामधारी सिंह दिनकर जी के द्वारा, जो निबंध है एक तरह से, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे छः का ए हो जाएगा यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर, जो बिहार भारत के राष्ट्रकवि कहे जाते हैं और इनका जन्म बिहार के बेगूसराय सिमरिया में हुआ था उन्नीस सौ आठ या सात, उन्नीस सौ सात आठ ईस्वी में, ठीक है। चलिए यहाँ पे सात नंबर देखते हैं दोस्तों कि दलित चेतना के लेखक है। तो दलित चेतना के जो लेखक हैं दोस्तों यहाँ पे मोहन राकेश, नामवर सिंह, ओम प्रकाश वाल्मीकि या फिर अगे। तो दलित चेतना के जो लेखक है दोस्तों यहाँ पे वो आपका हो जाएगा इस ऑप्शन के हिसाब से ओम प्रकाश वाल्मीकि। देखिए ओम प्रकाश वाल्मीकि आप लोग के बुक में जो लिखे हैं झूठन चैप्टर, ठीक है, लेकिन यहाँ पे और से कहानी लिखे हैं वो, तो ये दलित चेतना भी ओम प्रकाश वाल्मीकि जी के द्वारा ही लिखा हुआ है। तो सात का सी याद रखिएगा। अब आठ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि उसने कहा था कि रचनाकार कौन है। तो अभी जस्ट हम लोग बताएं दोस्तों उसने कहा था कि लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी, जो कहानी है। चलिए नौ नंबर देखते हैं कि बातचीत शीर्षक साहित्य की कौन सी विद्या है। तो बातचीत जो चैप्टर है दोस्तों ये निबंध है बालकृष्ण भट्ट के द्वारा लिखा हुआ, ठीक है, तो याद रखिएगा नौ का सी। दस नंबर है कि झूठन किसकी आत्मकथा है। तो झूठन जो चैप्टर है वो आत्मकथा है दोस्तों, जो किनके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया आपका ओम प्रकाश वाल्मीकि जी के द्वारा। तो याद रखिएगा यहाँ पे दस का ए। चलिए ग्यारह देखते हैं कि मालती किस कहानी की पात्रा है दोस्तों, मतलब मालती जो है किस कहानी में नाम रहता है किसी यहाँ पे पात्र के रूप में। तो ये रोज उसने कहा था, झूठन या फिर त्रिच। तो ये था आपको पता ही होगा रोज चैप्टर में ये मालती का यहाँ पे मुख्य पात्र के रूप में यहाँ पे कहानी की पात्रा है, ठीक है। चलिए बारह देखते हैं कि झूठन के लेखक कौन है। अब जस्ट हम लोग पढ़े हैं झूठन किस याद किसकी आत्मकथा है, तो ओम प्रकाश वाल्मीकि, तो यहाँ भी ओम प्रकाश वाल्मीकि हो जाएगा। देखिए अलग अलग क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों किसी न किसी ईयर्स में, तो ये आप लोग को रिपीटेड क्वेश्चन मिल सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये सभी क्वेश्चन, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन बता रहा हूँ दोस्तों, अधिकतर क्वेश्चन, अधिकांश क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएंगे बोर्ड परीक्षा में, ठीक है। तो बने रहिएगा लास्ट तक। अब यहाँ पे तेरह नंबर है दोस्तों कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है। तो बातचीत जो चैप्टर है दोस्तों उस शीर्षक के निबंधकार है आप लोगों को पता ही होगा बालकृष्ण भट्ट, जो पहला ही चैप्टर है। चौदह नंबर देखते हैं कि बातचीत के माध्यम से बालकृष्ण भट्ट क्या बतलाना चाहते हैं। तो बातचीत चैप्टर के माध्यम से क्या बतलाना चाहता है दोस्तों ये बालकृष्ण भट्ट जी, तो ये बतलाना चाहते हैं बातचीत की शैली। तो याद रखिएगा चौदह का ए यहाँ पे हो जाएगा बातचीत की शैली। चलिए पंद्रह देखते हैं कि भट्ट जी मतलब बालकृष्ण भट्ट जी हिंदी साहित्य की किस विद्या के महान रचनाकार थे।
भट्ट जी मतलब बालकृष्ण भट्ट जी हिंदी साहित्य की किस विद्या के महान रचनाकार थे दोस्तों? आलोचना, उपन्यास, नाटक या फिर इनमें से सभी? तो इनमें से सभी हो जाएगा। और निबंध भी लिखते थे, अभी जस्ट बातचीत जो चैप्टर है वो निबंध ही है। सोलह है कि भट्ट जी ने हिंदी साहित्य को क्या दिया? मतलब बालकृष्ण भट्ट जी ने हिंदी साहित्य को क्या दिया? प्राचीनता की पुष्टि किया, या फिर नए पुराने दोनों का पक्ष लिया, या फिर नवीन धरातल, नवीन दिशा और नया रंगरूप दिया, या फिर अंग्रेजी का अंधानुकरण किया, मतलब आधुनिकीकरण किया, ठीक है। तो ये था दोस्तों बालकृष्ण भट्ट जी हिंदी साहित्य को क्या दिया था? तो ये दिया आपका दोस्तों नवीन धरातल, नवीन दिशा और नया रंगरूप दिया, ठीक है। तो यहाँ पे उत्तर भी लिखा हुआ है, तो यहाँ पे सोलह का सी हो जाएगा। चलिए सत्रह देखते हैं कि वाक शक्ति के अभाव में मनुष्य क्या नहीं कर पाता। मतलब बोलने की यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों, ये बातचीत चैप्टर से ही लिया गया है कि वाक शक्ति के अभाव में मनुष्य क्या नहीं कर पाता। अगर बोल नहीं पाएगा दोस्तों कोई मनुष्य तो चल नहीं सकता, खा नहीं सकता, बोल नहीं सकता या फिर पढ़ नहीं सकता, या फिर पढ़ने को शक्ति। तो वाक शक्ति के अभाव में मनुष्य जो है दोस्तों क्या नहीं कर पाएगा, तो बोल नहीं सकता है। पढ़ तो सकता है लेकिन बोल नहीं सकता है, ठीक है। तो याद रखिएगा। अठारह है कि असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्ति में होती है, यह किसका मत है? असल बातचीत जो है दोस्तों वो सिर्फ दो व्यक्तियों में ही होती है, ये कहा गया है एडिसन के द्वारा, ठीक है। तो याद रखिए यहाँ पे अठारह का सी। चलिए यहाँ पे उन्नीस देखते हैं दोस्तों कि अशिक्षित लोगों की बातचीत को क्या बोलते हैं। अशिक्षित लोगों की बातचीत को, जब दो व्यक्ति अशिक्षित हो और जब बातचीत करे तो गप, बतकही या फिर ठिठोली या फिर हंसी मजाक, उसको बतकही बोलते हैं, ठीक है। बातचीत चैप्टर में ही ये बताया गया। चलिए बीस देखते हैं कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी कौन सी है। काफ़ी बार मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों, चंद्रधर शर्मा गुलेरी के लेखक है, उसने कहा था, ठीक है। फिर आता है कि उसने कहा था कहानी पर किसने फिल्म बनाई थी। अब देखिए उसने कहा था जो चैप्टर दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है ये आप लोगों के बुक में, उस पर एक फिल्म भी बनाई गई थी। और किसने बनाया था ये फिल्म? ये बनाया था दोस्तों आपका बिमल राय, ठीक है। तो याद रखें कि यहाँ पे इक्कीस का डी हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे बाईस नंबर कि बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, ऐसा कौन कहता है? तो ये आप लोग के बुक से ही क्वेश्चन है दोस्तों कि बिना फेरे घोड़ा यहाँ पे बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, ऐसा कहता है दोस्तों ये आपका लहना सिंह, ठीक है। तो याद रखेगा यहाँ पे बाईस का सी लहना सिंह के द्वारा ही ये कहा गया है। तेईस नंबर है कि तुम राजा हो मेरे मुल्क को बचाने आए हो, ये बात कौन कहती है? तो कहती है यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं स्कूल की शिक्षिका या फिर बनिया या फिर फिरंगी मैम या फिर लेखिका। तो तुम राजा हो मेरे मुल्क को बचाने आए हो, ये जो कहता है दोस्तों ये फिरंगी मैम कहता है, ठीक है, कहती है। तो याद रखिएगा यहाँ पे तेईस का सी।
नेक्स्ट है यहाँ पे चौबीस नंबर दोस्तों, बताया जा रहा है कि सूबेदार जी सच है पर क्या करे, हड्डियों में तो जरा धस गया है, किसने कहा? ये सूबेदार जी देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, ये कहा था लहना सिंह के द्वारा ही, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे चौबीस का सी। इस चैप्टर से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, तो याद रखिएगा उसने कहा था। पच्चीस नंबर है दोस्तों यहाँ पे कि एक एक अकालिया सिख सवा लाख के बराबर होता है। एक एक अकालिया सिख सवा लाख के बराबर होता है, यह बात किसने कही? तो ये बात भी कहता है दोस्तों लहना सिंह के द्वारा ही। तो याद रखेगा पच्चीस का भी ए यहाँ पे से उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे छब्बीस नंबर की मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति बहुत साफ हो जाती है, जन्म भर की घटनाएं एक एक करके सामने आती है, यह किस पाठ की पंक्तियाँ है? तो ये भी जो पंक्ति है दोस्तों ये उसने कहा था चैप्टर से ही है, तो याद रखिएगा यहाँ पे छब्बीस का बी हो जाएगा। चलिए सत्ताईस देखते हैं कि जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था। तो जयप्रकाश नारायण जी का जन्म जो बिहार में ही सिताब दियारा में हुआ था दोस्तों, ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो ईस्वी को, ठीक है। जो संपूर्ण क्रांति आप लोग के बुक में चैप्टर लिखे हैं। चलिए अट्ठाईस देखते हैं कि छात्र आंदोलन कब हुआ था। तो छात्र आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में, किसके नेतृत्व में? तो ये जयप्रकाश नारायण जी के ही नेतृत्व में। चलिए ट्वेंटी नाइन देखते हैं कि संपूर्ण क्रांति शीर्षक के रचयिता कौन है। तो संपूर्ण क्रांति शीर्षक रचयिता जो है दोस्तों ये जयप्रकाश नारायण के ही द्वारा लिखा गया है। थर्टी देखते हैं कि संपूर्ण क्रांति पर जयप्रकाश नारायण जी ने यहाँ पे कब भाषण दिया था। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में दिया था दोस्तों। अब यहाँ पे डेट भी है, तो ये पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को दिया था। थर्टी वन देखते हैं कि बिहार प्रदेश छात्र संघर्ष समिति क्या थी। तो बिहार प्रदेश छात्र संघर्ष समिति जो थी दोस्तों ये था आप लोगों का यहाँ पे छात्र छात्राओं का संगठन, बिहार प्रदेश छात्र संघर्ष समिति, तो ये छात्र छात्राओं का संगठन था। थर्टी टू है कि जयप्रकाश नारायण जी ने छात्रों को सबसे पहले क्या संदेश दिया था। तो जयप्रकाश नारायण जी ने छात्रों को जो सबसे पहले संदेश दिया था दोस्तों वो संदेश था यूथ और डेमोक्रेसी का। तो याद रखिएगा यहाँ पे थर्टी टू का बी। थर्टी थ्री है कि रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन है, क्या है। तो यहाँ पे अर्धनारीश्वर जो चैप्टर है दोस्तों ये रामधारी सिंह दिनकर जी के द्वारा ही लिखा हुआ है। थर्टी फोर देखते हैं कि रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म कब हुआ था। तो उन्नीस सौ आठ इसमें हुआ था, तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ को। तो याद रखिएगा थर्टी फोर का ए हो जाएगा। थर्टी फाइव है कि जनक दिनकर जी की मृत्यु कब हुई थी। रामधारी सिंह दिनकर जी की मृत्यु जो है यहाँ पे हुई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था दोस्तों, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर को। तो यहाँ पे पच्चीस का सॉरी थर्टी फाइव का ए हो जाएगा। थर्टी सिक्स देखते हैं कि दिनकर जी की पहली कविता किस पत्रिका में छपी थी। तो रामधारी सिंह दिनकर की पहली कविता जो थी दोस्तों ये पत्रिका का नाम था आपका छात्र सहोदर। कौन सा था दोस्तों यहाँ पे? छात्र सहोदर पत्रिका का नाम था। तो यहाँ पे थर्टी सिक्स का डी हो जाएगा। थर्टी सेवन है कि दिनकर की कुरुक्षेत्र की रचना क्या है? तो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा काफ़ी यहाँ पे साहित्य की रचना किया गया था दोस्तों। यहाँ पे कुरुक्षेत्र, उर्वशी काफ़ी सारे हैं इसके। तो इसमें से आप लोग को जो बुक में है वो अर्धनारीश्वर चैप्टर है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि कुरुक्षेत्र की रचना क्या है, तो ये नाटक है, काव्य है, निबंध या फिर उपन्यास है। तो ये आपका काव्य है, ठीक है। तो थर्टी सेवन का ए हो जाएगा। चलिए थर्टी एट देखते हैं कि दिनकर को कौन पुरस्कार मिला था। तो रामधारी सिंह दिनकर जी को पुरस्कार मिला था दोस्तों, वो भारतीय यहाँ पे ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया था, यहाँ पे सम्मानित किया गया था। थर्टी नाइन है कि दिनकर की किस रचना को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? तो इसको साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी यहाँ पे सम्मानित किया गया था दोस्तों। ये जो साहित्य था दोस्तों वो आपका उर्वशी था। तो यहाँ पे थर्टी नाइन का सी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे फोर्टी देखते हैं कि दिनकर को कौन राष्ट्रीय सम्मान मिला था। तो दिनकर जी को यहाँ पे काफ़ी सारे सम्मान मिला था दोस्तों, जैसे भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, उसके बाद यहाँ पे साहित्य अकादमी पुरस्कार, उसके बाद यहाँ पे मिला था आपका पद्म भूषण भी। तो यहाँ पे चालीस का सी हो जाएगा, ठीक है, पद्म भूषण। फोर्टी वन है कि प्रस्तुत ग्रंथ में दिनकर का कौन निबंध संकलित है? दिनकर जी का यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर का कौन निबंध जो संकलित है दोस्तों? शुद्ध कविता की खोज, काव्य की भूमिका या फिर अर्धनारीश्वर या फिर वर पीपल। तो ये अर्धनारीश्वर हो जाएगा जो निबंध है आप लोगों के बुक में। तो यहाँ पे फोर्टी वन का सी हो जाएगा। चलिए फोर्टी टू देखते हैं दोस्तों कि अर्धनारीश्वर किसका कल्प, कल्पित रूप है। तो अर्धनारीश्वर जो है ना दोस्तों ये कल्पित रूप है आपका किसका? तो शंकर और पार्वती जी का। तो याद रखिएगा यहाँ पे फोर्टी टू का डी हो जाएगा। फोर्टी थ्री है कि पुरुष किस रूप का प्रतीक है? तो पुरुष जो है दोस्तों ये प्रतीक माना जाता है यहाँ पे धूप का, ठीक है। फोर्टी फोर है कि नारी किस रूप में प्रसिद्ध रही है? तो नारी जो प्रसिद्ध रही है दोस्तों ये आपका किस रूप में बोला जा रहा है? चांदनी रूप में, ठीक है। या पुरुष जो है यहाँ पे धूप रूप में, मतलब धूप का, और नारी चांदनी का। फोर्टी फाइव है कि विचार किसका प्रतीक है? तो विचार जो प्रतीक है दोस्तों ये आपका है यहाँ पे पति का, पत्नी का, जानवर का या फिर प्रकृति का। तो ये पति का हो जाएगा यहाँ पे, तो फोर्टी फाइव का ये। फोर्टी सिक्स है कि भावना किसके लिए प्रयुक्त है दोस्तों? तो भावना जो है ना दोस्तों ये आपका पत्नी के लिए प्रयुक्त है, ठीक है। तो याद रखिएगा फोर्टी सिक्स का सी। फोर्टी सेवन देखते हैं कि कर्म क्षेत्र पर किसका कब्जा चला आ रहा है। क्या क्वेश्चन है दोस्तों कि कर्म क्षेत्र पर किसका कब्जा चला आ रहा है? तो शेर का, बैल का, नारी, नर का या फिर नारी का। तो कर्म क्षेत्र पर जो है ना दोस्तों ये नर का कब्जा चला आ रहा है। तो यहाँ पे फोर्टी सेवन का सी हो जाएगा। फोर्टी एट है कि वस्तुतः सिंहासन किसके लिए होता है?
तो वस्तुतः जो है सिंहासन जो होता है दोस्तों ये आपका राजा के लिए होता है ना, तो याद रखिएगा 48 का डी। 49 है कि जैनों के बीच कौन संप्रदाय निकला था? तो जैनों के बीच संप्रदाय यहाँ पे निकला है दोस्तों वो दिगंबर यहाँ पे हो जाएगा, तो सही उत्तर 49 का सी हो जाएगा। और 50 है दोस्तों कि पुरुष जब नारी का गुण ले लेता है तब क्या बन जाता है? तो पुरुष जब नारी का गुण ले लेता है दोस्तों तब बन जाता है यहाँ पे राक्षस, देवता, महान या फिर भाग्यशाली। तो ये बन जाता है आपका देवता, ठीक है, बुक के हिसाब से। चलिए 51 देख लेते हैं यहाँ पे तीन और क्वेश्चन कि नारी और नर एक ही द्रव्य की बनी हुई है। सॉरी, क्या क्वेश्चन है दोस्तों कि नारी और नर एक ही द्रव्य की बनी क्या है? दो प्रतिमाएं, दो मित्र, दो दुश्मन या फिर दो राक्षस। तो ये बना है दोस्तों दो प्रतिमाएं, ठीक है। चलिए 52 देखते हैं कि लेखक नारी में कैसी ज्योति जगने की इच्छा प्रकट करता है। तो लेखक जो है दोस्तों नारी में, अर्धनारीश्वर चैप्टर से ये सारा क्वेश्चन यहाँ पे बता रहा हूँ दोस्तों कि कैसी ज्योति जगने की इच्छा प्रकट करता है, तो ये करता है दोस्तों नारीत्व की, ठीक है। तो याद रखिएगा 52 का बी। 53 है कि लेखक प्रत्येक नारी में किसका आभास पाना चाहता है? तो लेखक प्रत्येक नारी में जो है ना ये पाना चाहता है पौरुष का, ठीक है, पुरुष का नहीं पौरुष का। तो याद रखिएगा 53 का सी। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग 53 क्वेश्चन किए हैं, इसके आगे के क्वेश्चन मैं आप लोगों को अगले सेट में बताऊंगा। इसी तरह के 3 से 4 सेट आने वाले हैं दोस्तों, गद्यखंड और पदखंड मिला के, और व्याकरण से भी मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे के वीडियोज में, ठीक है। उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को काफ़ी सारी जानकारी मिला होगा दोस्तों, और इसी तरह के काफ़ी सारे सेट आने वाले हैं। बने रहिएगा दोस्तों चैनल पर। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।